जी अस्सलाम वालेकुम, CAF 06 आज के लेक्चर आगाज़ करते हैं। Lecture नंबर 22। आज के लेक्चर में हम Working Capital Management का लास्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, क्वेश्चन 3। फिर उसके बाद इन्वेस्टमेंट अप्रेजल को स्टार्ट करेंगे। इन्वेस्टमेंट अप्रेजल बड़ा टॉपिक है, कंफर्म क्वेश्चन है, इसमें से आता है दो आ, हमारे तकरीबन कंफर्म क्वेश्चन आएगा और बड़ा क्वेश्चन आएगा तकरीबन पंद्रह सोलह नंबर का। तो और है भी ये, इससे भी हैरान कुन बात आपको बताऊं, है भी ये आसान। बजटिंग भी इक्वली इंपॉर्टेंट है, जैसे इन्वेस्टमेंट अप्रेजल इंपॉर्टेंट है, बजटिंग भी इक्वली इंपॉर्टेंट। इसमें से भी क्वेश्चन तकरीबन कंफर्म आता है, लेकिन इसमें प्रैक्टिस ज़्यादा करनी पड़ती है। इन्वेस्टमेंट अप्रेजल में कंसेप्ट्स ज़्यादा हैं, कैलकुलेशंस कम, और बजटिंग में कंसेप्ट्स कम हैं, कैलकुलेशन ज़्यादा हैं। ठीक है, तो इन्वेस्टमेंट अप्रेजल आज स्टार्ट करेंगे। आज कोई बहुत कम्प्लेक्स कैलकुलेशन नहीं, सिर्फ सिंपल कंसेप्ट्स होंगे और वो भी जो ऑलरेडी आपने पढ़े हुए हैं। लेकिन सबसे पहले Working Capital Management आपको क्वेश्चन दिया था, पूरी उम्मीद है आपसे वो क्वेश्चन नहीं हुआ होगा, होना भी नहीं चाहिए था। अच्छा, किया ही नहीं, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैंने अच्छा मैंने दिया ही नहीं, ये किया ही नहीं से भी आगे है, दिया ही नहीं, सुभान अल्लाह। अच्छा, दिया क्यों था? हाँ जी, ताकि आपको पता चल जाए, हाँ जी, कि उस्ताद की ज़रूरत रहती है। हाँ, उस्ताद की ज़रूरत ही ना रहे आपको। स्टार्ट करते हैं, पहले इसको पढ़ते हैं। एज यूजुअल हमेशा हर क्वेश्चन में हमने न्यूमेरिकल क्वेश्चन में ये किया, थ्योरेटिकल में भी ऐसे ही करेंगे, खासतौर पर न्यूमेरिकल में क्वेश्चन को पढ़ेंगे, एक एक इन्फॉर्मेशन हमें पता होनी चाहिए उसने क्या दी है, क्यों दी है, क्या दी है इन्फॉर्मेशन, क्यों दी है, ये पता हो क्वेश्चन सॉल्व हो सॉल्व हो जाता है। कह रहा है ARQ Private Limited is a small size company whose shares are held by 3 directors. ARQ manufacture and sells garments for children. बताइए जो नेचर ऑफ बिजनेस है, क्या फाइनेंस के क्वेश्चंस में हमारे लिए रेलिवेंट होती है? नहीं है। लेकिन याद रखिए मैनेजेरियल की केस स्टडीज में ये हमारे लिए हो सकता है कि रेलिवेंट हो, क्योंकि हमने जो स्ट्रेटजी बनानी है वो nature of industry, nature of product को सामने रख के बनानी है। कह रहा है there is considerable demand for its products. Products की डिमांड ज्यादा है, यानी डिमांड में प्रॉब्लम कोई नहीं है। मसला किस में है कि कंपनी डिमांड को मीट नहीं कर पा रही। मसला कंपनी में, मार्केट में नहीं है। अगर मार्केट में डिमांड कम होती, न्यू कंपेटिटर आते हैं, हम कहते हैं मार्केट में मसला है। भैया मसला मार्केट में नहीं है, कह रहे हैं मार्केट में डिमांड है। कह रहा है main hurdle in fulfilling the market demand is the working capital constraint. Hurdle, constraint, मुश्किल अल्फाज यूज कर रहा है, आप फेमिलियर हैं ना इनके साथ। ये इस कंसेप्ट में क्या बता रहा है? वर्किंग कैपिटल की जान इस सेंटेंस में है क्या? क्या कि वर्किंग कैपिटल हर्डल है आपकी डिमांड में। वर्किंग कैपिटल जब तक नहीं कम है, डिमांड बढ़ानी है, ज्यादा डिमांड को सर्व करना है, वर्किंग कैपिटल लेके आओ। सेल्स बढ़ानी है तो क्या करो? इस लाइन का यही मतलब है ना, main hurdle in fulfilling the market demand is the working capital constraint. भाई यही मतलब है ना, समझ आ रहा है इसका क्या नहीं कंसेप्ट ये? ओके, It is anticipated that measures to increase sales would require additional financing as follows. Sale को इंक्रीज करने के लिए आपको ये ये चीजें चाहिए होंगी। क्या? Expected increase in working capital as percentage of sales. ठीक है, यानी अगर सेल्स को बढ़ाना चाहते हैं तो expected increase in working capital क्या होगा? डेटर्स 80% ऑफ सेल्स बढ़ाने पड़ेंगे, स्टॉक 100% ऑफ सेल्स बढ़ेगा, क्रेडिटर्स 40% ऑफ सेल्स बढ़ेंगे। तो इसका मतलब है नेट इंक्रीज कितना हो जाएगा? 80 प्लस 100 माइनस 40, 140%, यानी 1.40। लिख लीजिए ये, लिख लीजिए ये कि हमें बढ़ाने के लिए to increase sales working capital will be increased by 1.4। ये 1.4 हमारी कैलकुलेशन में यूज होता है, पता ना आपका। आगे चले, कहता following information has been extracted from ARQ's latest financial statements. Following information has been extracted. अच्छा, ये वर्किंग कैपिटल में फाइनेंशियल स्टेटमेंट की फिगर क्यों देता है? वर्किंग फिक्स एसेट्स इतने, करंट एसेट इतने, लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज इतनी, करंट लाइबिलिटीज इतनी। बैलेंस शीट क्यों दे रहा है? वर्किंग कैपिटल के क्वेश्चन में बैलेंस शीट क्यों देता है? वर्किंग कैपिटल के क्वेश्चन में बैलेंस शीट क्यों देता है? वर्किंग कैपिटल के क्वेश्चन में बैलेंस शीट क्यों देता है? वर्किंग कैपिटल के क्वेश्चन में बैलेंस शीट क्यों देता है? वर्किंग कैपिटल के क्वेश्चन में बैलेंस शीट वो डेट इक्विटी रेशियो कैलकुलेट करने के लिए देता है, ये मुझे पता है। इस क्वेश्चन की डेट इक्विटी रेशियो कैसे आएगी ये मुझे नहीं पता, कैलकुलेट करके दीजिए। जो भी निकालना निकालना है निकालने खुद ही। डेट है 75 के 75 प्लस 64, क्योंकि डेट इक्विटी रेशियो में डेट से मुराद लॉन्ग टर्म डेट होता है, तो जरा डेट और इक्विटी किधर है? शाबाश, इक्विटी किधर है? इक्विटी किधर है? इक्विटी, इक्विटी कहाँ है भैया? एसेट्स माइनस लाइबिलिटी, ये मैंने बताना है, आपने कैलकुलेट करना है, कैलकुलेट करना है।
तो डेट इक्विटी रेशियो क्या हुई? 75 बाय 57 के 57 बाय 75। तो फिर ये लिखे दूसरी फिगर, पहली अहम इंफॉर्मेशन आपने लिखी वर्किंग कैपिटल इंक्रीज, वो है 1.4। दूसरी information debt equity ratio, debt equity ratio ये क्या होगी? 75 बाय 57। अच्छा, वर्किंग कैपिटल रेशियो तो हम किस लिए कैलकुलेट करते हैं? ताकि जितनी सेल इंक्रीज हो रही है पता चल जाए, उस लिहाज से वर्किंग कैपिटल कितना चाहिए। डेट इक्विटी रेशियो किस लिए कैलकुलेट करते हैं? हाँ, फाइनेंसिंग लिमिटेड होती है। शाबाश शाबाश, बिल्कुल ठीक बिल्कुल ठीक। डेट इक्विटी रेशियो कैलकुलेट कर ली। अब आगे चलते हैं। सेल्स है और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है। सेल्स और प्रॉफिट, सेल्स किस लिए देता है? रिटेन प्रॉफिट कैलकुलेट करने के लिए। सेल्स से रिटेन प्रॉफिट तक कैसे पहुंचते हैं? Total sales into net profit ratio into retention ratio. Retention ratio यानी 60% दी हुई है उसने, पक्का 40% है। 60% क्या है? ये तो पे आउट रेशियो है, ये पे आउट रेशियो है। हमें रिटेंशन रेशियो चाहिए, जो रिटेन होगा वो ग्रो होता है। 40%, ठीक है जी। तो नेट प्रॉफिट रेशियो किधर है? वो तो दी नहीं हुई। नेट प्रॉफिट को सेल्स में डिवाइड कर लेंगे तो करना मेरा भाई 25%।
प्रॉफिट को सेल्स पे डिवाइड कर लेंगे।
तो ये लिख लीजिए, net profit ratio 25%, retention ratio 40%। अहम इंफॉर्मेशन जो आपको पता है हम यूज करते हैं उसको यूज कर लें, ठीक है जी। अच्छा, वर्किंग कैपिटल में आपको पता है, एक क्वेश्चन होता है जिसमें डेज से working capital cycle, working capital से डेज कैलकुलेट होते हैं, वो अलग टाइप है। एक क्वेश्चन है जिसमें वो एडिशनल फाइनेंस से वर्किंग, ये एडिशनल फाइनेंस से ग्रोथ कैलकुलेट करवाता है और कभी ग्रोथ दे के एडिशनल फाइनेंस कैलकुलेट करवाता है, ऐसा ही है। ये सेपरेट टाइप है। भाई दोनों वर्किंग कैपिटल के क्वेश्चन पहचानते हैं ना। फिर से एक क्वेश्चन है जिसमें वो वर्किंग कैपिटल दे के, यानी डेटर्स क्रेडिटर्स इन्वेंट्री की अमाउंट दे के डेज कैलकुलेट करवाता है, या डेज दे के अमाउंट कैलकुलेट करवाता है।
अमाउंट
वो क्वेश्चन नंबर 2 हमारा वॉल्यूम 2 का। और एक क्वेश्चन है जिसमें वो ग्रोथ दे के एडिशनल फाइनेंस कैलकुलेट करवाता है या एडिशनल फाइनेंस दे के ग्रोथ कैलकुलेट करवाता है। भाई ऐसा ही है ना, जैसा क्वेश्चन नंबर 1 वॉल्यूम 2 का। ये कौन सा क्वेश्चन है?
ग्रोथ कैलकुलेट वाला, शाबाश शाबाश। एडिशनल फाइनेंस ग्रोथ देके एडिशनल फाइनेंस कैलकुलेट कर, एडिशनल फाइनेंस देके भाई क्लियर पहचान, सवाल पहचाना कि नहीं? आगे चले। कह रहा companies bankers have agreed to provide finance subject to debt equity ratio of 60-40 और लोअर, यानी 60-40 और लोअर, जाहिर है कंपनी ज़्यादा ही मांगेगी लोन, कम थोड़ी की चल जाएगी, तो इसका मतलब 60-40 मैक्सिमम कैप है। आर लोअर को इग्नोर कर दें, क्योंकि जिस कंपनी को लोन चाहिए होता है ना वो लोअर की तरफ नहीं जाती, कंपनी बैंक को कहती है मुझे ज़्यादा से ज़्यादा दो, तो 60-40 हमारी लिमिट है। अच्छा, इस क्वेश्चन में और प्रीवियस जो क्वेश्चन किया है क्वेश्चन 1 में क्या फर्क है? जो स्टूडेंट बताएगा क्वेश्चन 1 और क्वेश्चन 3 में 50 रुपए इनाम पाएगा। हाथ उठा के
Additional working capital ratio.
क्वेश्चन 1 और क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन 1 भी एडिशनल फाइनेंस और ग्रोथ वाला था, क्वेश्चन 3 भी एडिशनल फाइनेंस और ग्रोथ वाला था। जिसने ये फर्क पहचान लिया आधा क्वेश्चन उसने सॉल्व कर लिया।
सर इसके अंदर लिमिट बता देगी इससे ज़्यादा नहीं आप जा सकते।
Additional sales.
जी और कोई स्टूडेंट?
Net profit ratio
नेट प्रॉफिट रेशियो नहीं दी, वो दी हुई है, वो तो हमने कैलकुलेट कर लिया। देखें इंफॉर्मेशन डायरेक्टली दी हो या इनडायरेक्टली ऐसी इंफॉर्मेशन दी हो जिससे वो इंफॉर्मेशन कैलकुलेट कर सकते हैं, दोनों सूरतों में हम उसे ऐसे लेंगे जैसे information is given. Net profit ratio given नहीं है लेकिन कैलकुलेट कर सकते हैं तो वो गिवन है।
Additional finance. Additional finance.
एडिशनल फाइनेंस वाली रिक्वायरमेंट है। अब ये देखें ना, एक मिनट ठहरे, रिक्वायरमेंट पढ़ लें। Determine the maximum growth in sales which could be achieved in the above situation. इसमें अंडरलाइन करें ग्रोथ को। B, calculate financing requirements in the event the sales are projected to increase to rupees 100 million. इन दोनों रिक्वायरमेंट में क्या फर्क है?
तो इसमें सेल तो उसने अमाउंट में दिया हुआ है।
इसमें उसने हमें बता दिया हुआ है ग्रोथ और हमें बता रहा है एडिशनल फाइनेंसिंग बताओ कितनी होगी। एडिशनल फाइनेंसिंग बताओ कि ग्रोथ खुद बता दी, 60 से बढ़ के 100 होगा, और क्या कह रहा है एडिशनल फाइनेंसिंग बताओ कितनी होगी। इसमें क्या कह रहा था?
मैक्सिमम
इसमें एडिशनल फाइनेंसिंग बता के कह रहा है ग्रोथ कैलकुलेट करो। इसमें ग्रोथ कैलकुलेट करनी है, इसमें एडिशनल फाइनेंस कैलकुलेट करना है। रिक्वायरमेंट ए में ग्रोथ कैलकुलेट करनी है, बी में एडिशनल फाइनेंस कैलकुलेट। देखिए पहले क्वेश्चन में भी ऐसे ही नहीं होता था
तो इसमें जीरो होता था एडिशनल फाइनेंस।
जी, नहीं, उसमें एक में जीरो होता था, दूसरे में वो एडिशनल फाइनेंस हमें बता भी दिया करता था।
पहली चीज ये जहन में रखें, क्वेश्चन नंबर वन में भी रिक्वायरमेंट उसकी यही होती थी, एक में ग्रोथ रेट दे के या ग्रोथ की अमाउंट दे के कहता था बताओ एडिशनल फाइनेंस कितना होगा, और दूसरे में कहता था एडिशनल फाइनेंस इतना होगा डेट इक्विटी के बराबर, ग्रोथ बताओ कितनी होगी। रिक्वायरमेंट सेम है। उसमें एक तीसरी रिक्वायरमेंट भी होती थी पहले वाले में कि अगर एडिशनल फाइनेंस जीरो हो तो ग्रोथ रेट क्या होगा, उसने वो नहीं पूछी हुई। भाई ये समझ रहे हैं, पहले मैं आपको क्वेश्चन पहले मैच करवाना चाहता हूं ताकि आपको ये ना लगे कोई नया टाइप ऑफ क्वेश्चन आ गया है। टाइप ऑफ क्वेश्चन वही है, इंफॉर्मेशन उसने डिफरेंट वे में दी है। ये बात समझ रहे? फिर से वर्किंग कैपिटल में दो बड़े टाइप्स ऑफ क्वेश्चन क्या होते हैं, एक डे से अमाउंट, वर्किंग कैपिटल अमाउंट या अमाउंट से डेज कैलकुलेट करवाता है, ये तो रेगुलर और इजी क्वेश्चन होता है। एक दूसरा क्वेश्चन जो निस्बतन थोड़ा ज्यादा कैलकुलेशन वाला होता है, उसमें क्या करता है, एडिशनल फाइनेंस दे के ग्रोथ कैलकुलेट करवाएगा या ग्रोथ दे के एडिशनल फाइनेंस कैलकुलेट करवाएगा। ऐसा ही है इसमें भी इसी तरह है, एक में हमने फाइनेंस कैलकुलेट करना है, एक में ग्रोथ और फाइनेंस को अंडरलाइन करना चाहिए आपको। अब उस क्वेश्चन में आसान वाला पहले पूछा था, मुश्किल वाला बाद में। इसमें उसने आसान वाला बाद में पूछा है, फाइनेंस वाला मुश्किल वाला पहले। तो हम बी को पहले कर ले, ए को बाद में कर ले, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। चलिए, हाँ मैं पूछ रहा था उस क्वेश्चन में और इसमें सबसे बड़ा फर्क क्या है?
सर मैं बताऊँ
सबसे बड़ा फर्क
सर उसके अंदर डेट इक्विटी रेशियो जो थी वो कह रहे थे मेंटेन करनी है।
उसमें कह रहा था, भैया भाई को दीजिए बाबा, ठीक है कम पहुंच गया। उसको आपने नहीं बोला था, क्या इसने क्या कहा था
रेशो मेंटेन की थी डेट इक्विटी की, उसने भी कहा था कि उसके बराबर रखनी।
और किस किस ने कहा था? मैंने सुना, मैंने एक ही का सुना। उस क्वेश्चन में बैंक आप जरा गौर से सुनेगा, ये सारे का सारा क्वेश्चन में यही एक एडजस्टमेंट नहीं है। प्रीवियस क्वेश्चन में कह रहा था additional existing debt equity ratio maintain करनी है, हमने उसमें एडिशनल फाइनेंसिंग रिक्वायरमेंट में क्या किया था, एग्जिस्टिंग डेट इक्विटी रेशियो को यूज किया था। यहां पे वो कह रहा है कि डेट इक्विटी रेशियो एग्जिस्टिंग नहीं होगी, बल्कि कौन सी होगी, टारगेट वाली होगी। टारगेट डेट इक्विटी रेशियो उसने क्या दिया है, सिक्सटी फोर्टी। इसका मतलब ये है कि इस क्वेश्चन के अंदर वो जो हम रिटेन्ड अर्निंग को मल्टीप्लाई करते थे ना एग्जिस्टिंग डेट इक्विटी रेशियो से, इस क्वेश्चन में उसे एग्जिस्टिंग डेट इक्विटी रेशियो से नहीं, सिक्सटी फोर्टी टारगेट से मल्टीप्लाई करना है। भाई समझ रहे हैं कि नहीं? एक और इसमें ट्विस्ट है, वो भी नहीं बताऊंगा, लेकिन वो ट्विस्ट इसी से रिलेट करता है। पहले बताएं ये बात समझ आ गई?
Yes sir.
कि जब उसने कहा था एग्जिस्टिंग डेट इक्विटी रेशियो के बराबर लोन दूंगा, हमने कहा जितना रिटेन्ड अर्निंग इंक्रीज हुआ ना उसको डेट इक्विटी रेशियो एग्जिस्टिंग से मल्टीप्लाई कर दो। इसमें क्या कह रहा है? टारगेट, तो जितना इंक्रीज इन रिटेन्ड अर्निंग होगा टारगेट से चलिए। अच्छा, अब पहले सुने, दो रिक्वायरमेंट, मैं पहले बी रिक्वायरमेंट करने लगा हूं, लेकिन दोनों रिक्वायरमेंट की बेस एक ही फार्मूला है। वो फार्मूला मुझे आपने, मैं आज भूल गया हूं, मैं क-, हम कहते हैं ऐसे भूल गए हैं, आपने असाइनमेंट किया, मैं असाइनमेंट नहीं करके आया। फार्मूला बताइए क्या था यहाँ पे? एडिशन पहले क्या था? Additional financing requirement, additional finance required is equal to, book का सोल्यूशन थोड़ा कुछ आगे पीछे होगा है वो भी ठीक, लेकिन वो आगे पीछे होगा, हम अपना पुराना ही जो, जो कैलकुलेशन का तरीका कार है बिल्कुल उसी तरीके से चलेंगे। Is equal to increase in working capital minus profit retained. भाई इस फार्मूले से किसी को इख्तलाफ तो नहीं है? अच्छा, मुझे एक चीज़ और याद करवा दीजिएगा कि इंक्रीज इन वर्किंग कैपिटल में ना हमने सिर्फ इंक्रीज को लेना है, जबकि प्रॉफिट रिटेन्ड में हमने टोटल प्रॉफिट को लेना है। ये याद है ना? सिर्फ जी और वन प्लस जी, याद है कि नहीं याद? हाँ, ये जहन में रखिएगा। कह रहा है calculate the financing requirement in the event the sales are projected to increase to rupees hundred million, यानी सेल्स इंक्रीज होके कितनी होंगी? हंड्रेड मिलियन। कितने से इंक्रीज होगी? फोर्टी से। तो अब मुझे सेल्स को इंक्रीज करना है, फाइनेंसिंग रिक्वायरमेंट कितनी होगी? अगर मैं अपनी सेल्स को फोर्टी मिलियन बढ़ा के हंड्रेड मिलियन पे लेके जाना चाहता हूं। अच्छा, पहले क्वेश्चन में वो हमें परसेंटेज इंक्रीज दे दिया करता था, ठीक है। अब अमाउंट मसला कोई नहीं है, आप पुराने तरीके से भी कर सकते हैं, इसे परसेंटेज कैलकुलेट कर लें। एग्जिस्टिंग कितना है? सिक्सटी है, फोर्टी डिवाइडेड बाय सिक्सटी कितने परसेंट होगा? वो आपका पॉइंट सिक्स, या डायरेक्ट भी कर सकते हैं, जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स होगा। इसी के मुताबिक कर लेते हैं कि उसने कहा है कि ग्रोथ रेट कितना ये चाहिए, सिक्सटी सिक्स पॉइंट सिक्स। तो एडिशनल फाइनेंसिंग रिक्वायरमेंट क्या? Increase in working capital. Increase in working capital कैसे कैलकुलेट होता है?
एडिशनल सेल्स के total sales, additional sales into additional working capital. अब मुझे बताइए यहाँ पे एडिशनल सेल्स क्या है? हाँ जी, सिक्सटी, वो चाहे तो 66% अगर उसने दिया होता, हम उसको उससे मल्टीप्लाई करके 60 से 60 से 40 कैलकुलेट कर लेते। अब उसने डायरेक्ट ही दे दिया है, तो डायरेक्ट ही कर ले। 66.66 इंटू 60 वो भी 40 है, और टोटल जो उसने 100 दिया है माइनस 60 वो भी 40 है। इंफॉर्मेशन देने का तरीकाकार फर्क है। पहले वो हमें पिछले साल की सेल्स दे के कहता था इतने परसेंट इंक्रीज होगा, हम मल्टीप्लाई करके इंक्रीज वाली अमाउंट कैलकुलेट कर देते। इसमें उसने टोटल दे दिया हुआ है, हम डिफरेंस लेंगे वो इंक्रीज है। तो ग्रोथ कितनी आ गई अब हमारे 40 मल्टीप्लाई 40 से सेल्स बढ़नी है तो वर्किंग कैपिटल कितने से 1.40। क्लियर जी? ये हमारा हो गया इंक्रीज इन वर्किंग कैपिटल। अब क्या करना है? प्रॉफिट, प्रॉफिट रिटेन का फार्मूला क्या होता था? टोटल सेल के increase in sale, total sales multiplied by net profit ratio multiplied by retention, total sales 100 multiplied by net profit ratio कितनी? 25% मल्टीप्लाइड बाय रिटेंशन रेशियो कितने? 0.40। भाई ठीक है, तो अब हमें कितना एडिशनल फाइनेंस रिक्वायर्ड है? ये कितना गया? 56 माइनस 10, 46। देखिए यही है। देख के अच्छा पिछले क्वेश्चन के साथ कंपेयर करके मुझे कोई डिफरेंस है तो बताएं। क्वेश्चन नंबर 1 के साथ इसका कोई डिफरेंस नहीं है, वैसा ही है। फर्क सिर्फ यह है कि उसमें वो उसने परसेंटेज में बताया था इस साल 20% ग्रोथ आनी है, 30% ग्रोथ आनी है, तो हम उससे मल्टीप्लाई करके अमाउंट कैलकुलेट करते थे। इसमें उसने अमाउंट खुद ही दे दिया, खुद बताया। ये उससे आसान हुआ कि मुश्किल हुआ? फिर आसान हुआ, कैलकुलेशन कम है इसमें, हमें वो मल्टीप्लाई करके ग्रोथ रेट कैलकुलेट नहीं करना पड़ा, ग्रोथ उसने खुद बता दी हमें, वरना ग्रोथ रेट से कैलकुलेट करते एडिशनल सेल कितनी है, इसमें एडिशनल सेल खुद बता दी।
मुश्किल।
डन जी, रिक्वायरमेंट 1 कंप्लीटेड, यानी बी, रिक्वायरमेंट बी। अब आते हैं रिक्वायरमेंट ए। मुझे बताइए रिक्वायरमेंट ए में सबसे बड़ा ट्विस्ट क्या है, सबसे बड़ा मसला क्या है?
ग्रोथ
कि उसने हमें कहा है कि अब existing debt equity ratio maintain नहीं करनी, टारगेटेड डेट रेशियो। यानी इसका मतलब क्या हुआ, एग्जिस्टिंग डेट इक्विटी रेशियो कुछ और होगी, टारगेटेड डेट इक्विटी रेशियो कुछ और होगी। भी इसका मतलब यही होता है ना, नहीं तो आप कैलकुलेट करके देख लेना यकीन तो
Yes sir. 131.57.
131.5 और ये कुछ और है, फर्क है ना। तो जब गिवन कर दे कि इस डेट इक्विटी रेशियो के मुताबिक होगा, मतलब टारगेटेड ये है। अच्छा, फार्मूला सेम होगा, फार्मूले में चेंज कोई नहीं आना। अब याद है आपको इसमें <clears throat> हम क्या करते थे, जब बैंक कहता था एडिशनल फाइनेंसिंग इतनी होगी, हम कहते थे यही फार्मूला यूज किया, हम कहते थे इंक्रीज इन वर्किंग कैपिटल इतना है, प्रॉफिट रिटेन्ड इतना है, और जो प्रॉफिट रिटेन्ड होगा वो इधर आ जाता था एडिशनल फाइनेंसिंग में, और हम कहते थे ये हमारी इक्विटी है। बैंक कहता था अच्छा ये तुम्हारी इक्विटी है, ये लो इसको डेट इक्विटी से मल्टीप्लाई करो, ये मैं तुम्हें फाइनेंस देता हूं। भाई ऐसे ही होता था, याद है? फर्क तो देखिए, जहां पे मैं एक परसेंट भी फर्क होने लगूं आपने मुझे बता देना है। क्या करते थे हम, फाइनेंसिंग रिक्वायरमेंट बैंक की कैसे कैलकुलेट करते थे, ग्रोथ रेट कैलकुलेट करने के लिए क्या करते थे, ग्रोथ रेट कैलकुलेट करने के लिए increase in working capital, formula same, profit retained same, और फिर profit retained as it is इधर आ जाता मल्टीप्लाई बाय डेट इक्विटी। हाँ, लेकिन एक फर्क होगा, अब यहां जो मल्टीप्लाई डेट इक्विटी करना है ना, एग्जिस्टिंग नहीं करना, क्या करना है, टारगेट रेशियो। टारगेट क्या है, सिक्सटी बाय फोर्टी। क्लियर? तो आइए अब जरा मुझे फार्मूला कैलकुलेट कराइए पार्ट ए में। Determine the maximum growth in sale which could be achieved in the above situation. Bank ने कहा सिक्सटी फोर्टी के हिसाब से होगा, मैक्सिमम ग्रोथ क्या हो सकती है, इसका मतलब जी कैलकुलेट करना है, जी कैलकुलेट करना है। तो मुझे दोबारा फार्मूला लिखाइए, अब की बार आपने जी यूज करना, ठीक है। आपको अब मैं चाहता हूं आप इस फार्मूला को लिखिए, फिर लिख लेंगे, चैलेंज दूं आपको, कितना टाइम चाहिए, याद है फार्मूला के नहीं? जब ग्रोथ रेट कैलकुलेट करनी होती है फार्मूला सेम लिखते हैं ना, इंक्रीज इन वर्किंग कैपिटल में क्या लिखते हैं, सेल्स इनटू
Sales into
X growth
X growth, हाँ जी, सेल्स इनटू एक्स, एक्स करें कि जी कर लें?
जी कर लें, ग्रोथ कर लें।
एक्स कर लें, ठीक है। सेल्स इनटू एक्स और फिर इसके बाद multiplied by increase in working capital 1.4, फिर माइनस जो करते हैं प्रॉफिट रिटेन्ड के साथ वो क्या करते हैं?
Increase in working capital.
Sales into 1 plus X multiplied by retention ratio multiplied by net profit ratio.
retention
पहले नेट प्रॉफिट रेशो बोलना था, कंसेप्ट आगे पीछे कर दिया। नेट प्रॉफिट रेशो बाद में मल्टीप्लाइड बाय रिटेंशन रेशो, और फिर उसके बाद ये सारे का सारा रिटेन्ड प्रॉफिट उठा के दूसरी साइड पे ले आना है और मल्टीप्लाई कर देना है टारगेट रेशो 60 बाय 40 के साथ।
Target
क्लियर? ये इक्वेशन लिख सकते हैं दो मिनट। अच्छा, सॉल्व नहीं करनी क्योंकि अभी सॉल्व नहीं होगी, सॉल्व नहीं करनी, लेकिन क्या लिख देंगे? अच्छा मुझे बताइए, अगर ये सारा काम आप लिख लेते हैं, इसमें कोई नई चीज होगी? नई चीज तो नहीं, अभी तक सारा पुराना ही काम चल रहा है ना। आपके पास दो मिनट हैं, देखते हैं कौन कौन माई का लाल इस इक्वेशन को बना लेता है। आपका वक्त स्टार्ट होता है अब। ऑनलाइन वाले स्टूडेंट्स आप भी कीजिए और अभी फिर हम इसको डिस्कस करते हैं। पॉज कीजिएगा जी। अब उम्मीद है आप में से अक्सर स्टूडेंट्स ने कैलकुलेशन कर ली होगी, मैंने चेक भी कर लिया है, लेकिन जिन स्टूडेंट से कैलकुलेशन नहीं हुई वो ज़रा गौर कीजिएगा। बेसिक फार्मूला हमारा रिक्वायरमेंट बी में भी सेम है, रिक्वायरमेंट ए में भी सेम है। जिस तरह वर्किंग कैपिटल का दूसरा क्वेश्चन था ना, डेज से जो है अमाउंट और अमाउंट से डेज कैलकुलेट करते थे, तो बेसिक फार्मूला सेम रहता था, प्लेसमेंट चेंज होती थी। उसी तरह इस क्वेश्चन में भी, इस टाइप ऑफ क्वेश्चन में भी बेसिक फार्मूला सेम रहेगा हमारा, ये टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन चेंज होगी। यहां पे हमने फाइनेंसिंग रिक्वायरमेंट फाइनेंस कैलकुलेट करना था, ग्रोथ उसने दिया हुआ था 100 मिलियन तक हुई है, यहां पे हमने ग्रोथ कैलकुलेट करनी है। फाइनेंसिंग उसने दी हुई है कि 60-40 के मुताबिक बैंक करेगा, ठीक है, फाइनेंसिंग दी 60-40 के मुताबिक करेगा, हमने कहा ठीक है। अब आ जाइए, पहले इंक्रीज इन वर्किंग कैपिटल इसको सॉल्व करना। भाई वर्किंग कैपिटल कितने से इंक्रीज होगा? टोटल से के जो सेल इंक्रीज हुई है उससे इंक्रीज हुई है। हम एज्यूम करते हैं वो जो ग्रोथ रेट है वो इज इक्वल टू एक्स है। एज्यूम क्या करते हैं, growth rate is equal to X. तो इंक्रीज इन वर्किंग कैपिटल किसके इक्वल होगा? 60 जो इस महीने, जो इस साल की सेल है, इनटू 1 प्लस एक्स या सिर्फ एक्स, ये क्लियर है ना आपको? वन प्लस एक्स किधर आएगा और एक्स किधर? ये सिर्फ हमें एग्जिस्ट एक्स आएगा, सिर्फ एक्स क्यों? क्योंकि एडिशनल एग्जिस्टिंग सेल्स को फाइनेंस के लिए तो वर्किंग कैपिटल मौजूद है, एडिशनल के लिए चाहिए। Multiplied by increase in working capital कितना था? 80 प्लस 60 माइनस 40, ये, ये था क्या था? 80 प्लस 60, नहीं नहीं क्या था? 100 प्लस 80 माइनस 40, ये था 1.4 मल्टीप्लाइड बाय 1.4। क्लियर ये भैया? ये 60 क्या चीज है? एग्जिस्टिंग सेल। एक्स क्या चीज है? मल्टीप्लाई करके आ जाएगा जितनी ग्रोथ चाहिए सेल में, और एक सेल इंक्रीज करने के लिए 1.4 वर्किंग कैपिटल चाहिए, उसने ऊपर हमें दे दिया था। तो जितनी सेल में इंक्रीज हो रहा है उसको ग्रोथ ये वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट से मल्टीप्लाई कर दिया, ये आ गया हमारा increase in working capital. Clear? कोई प्रॉब्लम? जल्दी नहीं है मुझे कोई, आगे चलते हैं। माइनस प्रॉफिट रिटेन्ड। अच्छा, जो रिटेन प्रॉफिट होगा वो सिर्फ एडिशनल सेल का होगा कि टोटल सेल का? टोटल सेल का होगा। तो टोटल सेल्स कितनी है हमारे पास? 60 इंटू एक्स या into one plus x, 60 into one plus x, ये आ गई टोटल सेल्स। के रिटेन प्रॉफिट आ गया है, किससे मल्टीप्लाई करना है अब? नेट प्रॉफिट रेशियो वो कितनी है? 25। भाई कैसे पता चला 25% तो दी नहीं हुई? 15 डिवाइड बाय 60, 25। अच्छा, इसको जब हमने 25% से मल्टीप्लाई किया रिटेन्ड प्रॉफिट आ गया। ये है टोटल से, ये है इस साल की सेल्स, ये है नेक्स्ट ईयर की टोटल सेल्स, ये है नेक्स्ट ईयर का टोटल प्रॉफिट, और ये है नेक्स्ट ईयर का रिटर्न। देखिए फिगर के पीछे ना कंसेप्ट होता है, आपने एक एक चीज को मल्टीप्लाई करके ये जहन में जरूर दोहराते जाना कि अब क्या आया, अब क्या आया, अब क्या आया। 60 को 1 प्लस एक्स से मल्टीप्लाई किया, क्या आया? Total sales multiplied by profit ratio, total profit, multiplied by retention ratio, retained profit. ये आदत आज तो कंसेप्ट को क्लियर करेगी और दूसरा बजटिंग में भी काम आएगी। आस्ता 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 अनइंटेंशनली हम बजटिंग के कंसेप्ट्स को भी बिल्ड करते जा रहे हैं। इस इक्वेशन में कोई प्रॉब्लम?
Zero point ये जो लास्ट में आया ज़ीरो पॉइंट फोर।
0.4 ये कैसे आया? हाँ लास्ट में 0.4 कैसे आया? कह रहे हमें चाहिए रिटेंशन रेशियो, क्या चाहिए? तो 60% of profit after tax is distributed as dividend. 60% distribute होता है तो रिटेन कितना होता है? 40%। ये है 0.4। क्लियर जी? अच्छा अब क्या करना है हमने? अब ये तो हमारी रिटेन्ड अर्निंग है, यानी इक्विटी इंक्रीज हुई। बैंक ने क्या कहा था? फाइनेंसिंग करेगा कि जीरो फाइनेंसिंग करेगा? अगर बैंक ने कहा था मैं जीरो फाइनेंसिंग करूंगा, हम इधर जीरो लिख के सॉल्व कर देते। बैंक ने कहा फाइनेंसिंग करूंगा, अगर कहता है एग्जिस्टिंग डेट इक्विटी रेशियो के मुताबिक करूंगा, हम ये अपना इक्विटी वाला पोर्शन, रिटेन्ड अर्निंग पोर्शन, इसको एज इट इज इधर ला के एग्जिस्टिंग डेट इक्विटी रेशियो से मल्टीप्लाई कर देते। अब बैंक ने क्या कहा? टारगेट के मुताबिक फाइनेंसिंग करूंगा। तो अब क्या करना है? इसको एज इट इज इधर लाके टारगेट रेशियो से मल्टीप्लाई करना है। समझ रहे हैं? आप चाहे तो इसको सिंप्लीफाई करके भी ट्रांसफर कर सकते हैं। मैं सारा कैलकुलेशन मेरी आदत है मैं एंड पे करता हूं और कंसेप्ट सीधे पधरे पहले कर लेता हूं, आदत है। आप चाहे तो इसको सिंप्लीफाई करके कर सकते हैं, लेकिन मैं कैलकुलेशन मेरी एंड पे करूंगा, कटना कटाना एंड पे हो जाए। ये एज इट इज इधर आ जाएगा, क्या हो जाएगा ये 60 into 1 plus x into 0.25 into 0.4 into 60 divided by 40। 60 divided by 40 क्यों? क्यों? उसने कहा है टारगेट रेशो, मैं, उसने कहा है मैं आपको फाइनेंस जरूर करूंगा जितना इक्विटी है उसकी टारगेट रेशो। तो अब कि भाई पहले तो हम एग्जिस्टिंग रेशो से मल्टीप्लाई करते थे, अब उसने टारगेट रेशो दिया तो उससे बैंक की मर्जी है जितना कहे। वो अगर कहता 20% तो 20 80 करूंगा, उस हिसाब से करता है जो भी रेशो गिवन होते। डन जी। प्रीवियस क्वेश्चन में यहां पे खत्म हो गया था। अब इस क्वेश्चन में एक फिगर और आएगी, उसकी रीजन सुन लें पहले, रीजन लॉजिक।
एग्जिस्टिंग डेट इक्विटी रेशो हो रहा है, टारगेट हो रहा है। जो इस दफा प्रॉफिट एंड प्रॉफिट इंक्रीज हुआ उसका प्रोपोर्शनेट फाइनेंस आ गया। इस दफा जितना इक्विटी इंक्रीज हुआ इस इक्विटी का प्रोपोर्शनेट आ गया। लेकिन मुझे बताइए, क्या existing debt equity ratio target के बराबर है? नहीं है। तो जब बैंक ने हमारे साथ ये एग्रीमेंट किया कि मैं आपको फाइनेंसिंग दूंगा 60-40 के मुताबिक, एग्जिस्टिंग अगर उससे कम है तो हम बैंक से एग्जिस्टिंग को सामने रखते हुए भी उसे कह सकते हैं भाई एग्जिस्टिंग को भी इसके बराबर लेके आओ, कि बस आ, अगले साल से जितनी इक्विटी आएगी उसको डेट इक्विटी के मुताबिक बैंक फाइनेंस दे, कि एग्जिस्टिंग में भी अगर ये टारगेट डेट इक्विटी ये है, एग्जिस्टिंग डेट इक्विटी ये है, और बैंक कहता है मैं तुम लोगों को टारगेट डेट इक्विटी के मुताबिक फाइनेंसिंग करूंगा, एग्जिस्टिंग अगर कम है तो क्या एग्जिस्टिंग से भी हमें मजीद लोन मिलेगा, जिससे एग्जिस्टिंग डेट इक्विटी रेशो भी टारगेट इक्विटी। देखिए अगले साल से तो डेट इक्विटी रेशो टारगेट के मुताबिक हो रही है, अगले साल से डेट इक्विटी टारगेट के मुताबिक हो रही है, एग्जिस्टिंग में भी अगर फर्क है तो वो इंक्रीज नहीं होना चाहिए। होना चाहिए। जैसे बैंक ने अगर कहा आपकी जितनी इक्विटी होगी ना मैं 150% उसका लोन दिया करूंगा, अगले साल अगर 100 रुपया इंक्रीज हो जाए इक्विटी रिटेन्ड अर्निंग का, बैंक 150 देगा। लेकिन अगर इस साल हमारा इक्विटी 100 और डेट 120 है तो मुझे बताइए इस साल का 120 भी 150 में जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए? नहीं समझ आ रही बात के?
यस सर, समझ
ये समझ आ रही? भाई देखें, एक है एग्जिस्टिंग डेट इक्विटी रेशो, एक है टारगेट डेट इक्विटी रेशो, ठीक है। ये जो कैलकुलेशन है ये अगले साल की है कि इस साल की है? अगले साल की है। अगले साल का जितना इक्विटी में इंक्रीज होगा, अगले साल में जितना इक्विटी में इंक्रीज हो रहा है उस लिहाज से डेट 60-40 के मुताबिक डेट भी इंक्रीज हो रहा है। भाई बताइए अगले साल में इक्विटी में जितना इंक्रीज हो रहा है डेट इक्विटी भी उस लिहाज से इंक्रीज हो रहा है सिक्सटी फोर्टी के लिहाज से। अगले साल का तो इंक्रीज हो गया। मुझे बताइए क्या इस बैलेंस शीट में, इस बैलेंस शीट में भी डेट इक्विटी रेशो सिक्सटी फोर्टी पे नहीं जानी चाहिए इस साल की?
Yes sir.
इस साल की भी जानी चाहिए ना। जैसे मैं पता है क्या करूंगा, मैं बैंक से कहूंगा ए बैंक अगले साल तो ठीक है लेकिन तुझे सिक्सटी फोर्टी मेंटेन करना है ना, मेरी इस वक्त की रेशो है डेट इक्विटी की सेवेंटी फाइव डिवाइडेड बाय फिफ्टी सेवन, यानी डेट सेवेंटी फाइव है, इक्विटी फिफ्टी सेवन, इसको भी तो सिक्सटी फोर्टी के बराबर करो। अब मेरी एग्जिस्टिंग रेशो को भी जो इस साल की है इसको भी तो सिक्सटी फोर्टी के मुताबिक करो। मैं कहूंगा कि नहीं बैंक को, क्योंकि बैंक अगले साल से डेट इक्विटी कर रहा है अगले साल की, लेकिन इस साल की रेशो जो है वो एग्जिस्टिंग पे ही है, वो टारगेट पे नहीं गई। देखिए अगर आपकी net debt equity ratio maintain होनी चाहिए ना तो आपकी बेस फिगर और इंक्रीमेंट दोनों ही सिक्सटी फोर्टी पे आनी चाहिए। अकाउंटिंग को जहन में लेके आए, अगर अगले साल की डेट इक्विटी रेशो, अगले साल की इक्विटी और डेट सेम है लेकिन पिछले साल की सिक्सटी फोर्टी नहीं, वो डिफरेंट है, तो जब दोनों ऐड होंगी ना बैलेंस शीट में तो रेशो सिक्सटी फोर्टी नहीं आएगी। मैं समझ रहे हैं? तो हमें अगले साल की क्लोजिंग बैलेंस शीट में अगर सिक्सटी फोर्टी की रेशो चाहिए ना तो हमें अगले साल के जो प्रॉफिट का है उसको भी सिक्सटी फोर्टी करना है और जो पिछले साल की बैलेंस शीट है उसको भी सिक्सटी फोर्टी पे करना है। इससे अगले साल के प्रॉफिट का तो सिक्सटी फोर्टी हो रहा है, पिछले साल की डेट ये सिक्सटी फोर्टी नहीं है। इस पे आप डेट इक्विटी रेशो कैलकुलेट करके देखें, seventy five divided by fifty seven, one point three one है, ये सिक्सटी फोर्टी नहीं है। सिक्सटी फोर्टी होती तो वो आता वन पॉइंट फाइव। भाई एग्री कर रहे हैं, मसला समझ आया है? अगले साल का काम ठीक कर लिया है, भाई इस साल का काम भी ठीक करना है। ये प्रॉब्लम उस वक्त नहीं थी जब वो कहता था एग्जिस्टिंग डेट इक्विटी रेशो, क्योंकि उसमें एग्जिस्टिंग भी एग्जिस्टिंग थी और अगले साल की भी एग्जिस्टिंग थी, वो मैच था, मिसमैच नहीं था, मैच था। इसमें कह रहे एग्जिस्टिंग से डेट इक्विटी की तरफ लेके जाओ। यहां तक हमने अगले साल को कर लिया सिक्सटी फोर्टी के मुताबिक। सवाल मेरा ये है क्या इस साल को भी करना है कि नहीं करना? करना है। अच्छा, उसका तरीकाकार बहुत सिंपल है। हमने क्या करना है, एग्जिस्टिंग को टारगेट पे लेके जाना है। जहन में दोहराएं, हमने क्या करना है, एग्जिस्टिंग डेट इक्विटी को टारगेट डेट इक्विटी पे लेके जाना है। ये पक्का हो गया, कैलकुलेशन भी हो गई। हमने क्या करना है, एग्जिस्टिंग। भाई समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे कि हम क्या करने जा रहे हैं? ये तो पता चल जाएगा आसान। क्यों करने जा रहे हैं? क्योंकि हमें एग्जिस्टिंग डेट इक्विटी को भी टारगेट में, सिर्फ अगले साल की नहीं, एग्जिस्टिंग को भी। एग्जिस्टिंग डेट इक्विटी कितनी है? एग्जिस्टिंग डेट इक्विटी है 75 57, और हमने टारगेट कितनी करनी है? 60 बाय 40। ये डेट है, ये इक्विटी है, 57 है इक्विटी। क्या करें, इक्वेशन को सॉल्व कर लें, इसको इधर ले जाएं 57 को। ये इक्वेशन है नहीं, कैलकुलेशन के लिए बता रहा हूं कि 57 इक्विटी हो तो डेट कितना होना चाहिए। 57 इधर ले जाएं, मल्टीप्लाई करें, 57 मल्टीप्लाई बाय 60 डिवाइडेड बाय 40, 85.5। इसका मतलब है अगर आप डेट इक्विटी रेशियो मेंटेन करना चाहते हैं ना 60-40 की, तो आपका डेट होना चाहिए 85.5, है ना। डेट अगर 85.5 होगा ना, फिर 60-40 की रेशियो आएगी। 85.5 डिवाइडेड बाय 57 करके देखें क्या आता है, 1.5। इसका मतलब अगर डेट 85 हो फिर 60-40 की रेशियो मेंटेन होगी। समझ रहे हैं? अगले साल की इनकम स्टेटमेंट प्रॉफिट तो आ ही रहा है, बैलेंस शीट नहीं आ रही। बैलेंस शीट के लिए आपको यह काम करना पड़ेगा कि देखना बैलेंस शीट को भी, भाई एग्जिस्टिंग इस साल की डेट इक्विटी रेशियो में भी तो देखना पड़ेगा कि डेट को कहां पे लेके आए कि वो 60-40 के बराबर हो जाए ना? तो वो क्या करना है, ये, ये है एग्जिस्ट, बहुत आसान, एग्जिस्टिंग डेट इक्विटी रेशियो को टारगेट डेट इक्विटी रेशियो पे लाना है, एग्जिस्टिंग डेट इक्विटी रेशियो को टारगेट पे लाना है। सिंपल एग्जिस्टिंग लिखें, टारगेट लिखें, सॉल्व कर लें इसको, 57 इधर ले जाएं, कितना जवाब आया 85। इसका मतलब है करंट डेट है 75, होना चाहिए 85.5। बैंक से कहेंगे अगले साल का तो तुम बाद में देना ना जब प्रॉफिट आएगा, 10.5 तो अभी रखो इधर, 10.5 अभी बैंक से रखवाएंगे कि नहीं? क्यों रखवाएंगे? बैंक ने कहा है 60-40 के मुताबिक दूंगा, हमने कहा पहले पुरानी रेशो से लेते रहे थे, अब 60-40 के मुताबिक दो, 10.5। इसको हम कहते हैं एग्जिस्टिंग क्वेश्चन, कि एग्जिस्टिंग क्वेश्चन जो आपके पास अवेलेबल है। नहीं समझ आया? आ गया सर। एग्जिस्टिंग क्वेश्चन कितना आया? 10.5। तो हमने जो एडिशनल फाइनेंसिंग मांगनी है ना उससे, वो सिर्फ अगले साल की मांगे कि एग्जिस्टिंग में जो क्वेश्चन है वो भी मांगे?
जो एग्जिस्टिंग में क्वेश्चन है वो है ये 10.5, ये है 10.5। देखिए कैलकुलेशन आसानी से भी हो, मैंने कोशिश की आपको पीछे लॉजिक समझाऊं कि एग्जिस्टिंग में भी मार्जिन था, हमने वो भी उससे फाइनेंस लेना है। अब हमारा इस साल का भी डेट इक्विटी रेशियो 60-40 पे पहुंच जाएगा और अगले साल का भी, तो नेट जो क्लोजिंग आएगा वो 60-40 ही आएगा।
अगर करंट रेशो ज़्यादा होती तो फिर हम वापस करते।
हाँ वापस करते हैं अगर करंट, शाबाशी अच्छा सवाल पूछा है उनका सर, अगर, अ, ये डेट इक्विटी ज्यादा तो फिर ये माइनस में आ जाता जवाब, फिर ये इधर आंसर जो है ना ये शायद 65 आता, इ-, इधर फिर ये आता 65, हम कहते हैं 75 होना चाहिए 65, तो 10 ये माइनस कर देते, सिंपल।
सर साथ जो लोअर लिखा हुआ है।
क्या लोअर इरेलीवेंट है, क्योंकि हमारी कोशिश होती है जो लिमिट बैंक ने प्रूव किया सारे का सारे यूटिलाइज करें। अब सारा कैलकुलेट, बाकी सारी पीआरसी वाली गेम है, अब सारी कैलकुलेशन कर लें,
Thirty six point nine.
वही है जो आंसर लिखा। ये आई कैप ने कैफ लेवल पे आज तक टेस्ट नहीं किया हुआ, सी फैप लेवल पे किया हुआ है। लेकिन आई कैप चूंकि आपको पता है MFA का पेपर आया ही अभी तीन चार, चार पांच अटेम्प्ट हुई हैं, तो आई कैप सी फैप लेवल से भी सेट कर रहा है, और ये है उसी लाइन के ऊपर जो क्वेश्चन नंबर 1 है। फर्क सिर्फ एक है, उसने एग्जिस्टिंग रेशियो की बजाय टारगेट रेशियो दे दिया। ठीक है, फिर से जरा क्विक रिकैप करते हैं। वर्किंग कैपिटल का टॉपिक हमने कंप्लीट कर लिया। इसमें दो तरह के क्वेश्चंस होते हैं, एक इजी और एक थोड़ा सा कैलकुलेशन ज्यादा वाले। इजी में क्या करता है, वो हमें इनकम स्टेटमेंट बैलेंस शीट की फिगर्स दे के कहता है कि मुझे कन्वर्जन साइकिल कैलकुलेट करके दो, यानी डेज में रेशियो कैलकुलेट कर, या डेज में रेशियोज दे के कहता है मुझे इसे फिगर फाइनेंशियल फिगर्स कैलकुलेट करके वर्किंग कैपिटल कैलकुलेट करके दो, यानी डेटर्स, क्रेडिटर्स और इन्वेंट्री, और इन्वेंट्री। एक क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन किस टाइप का है, जिसमें वो हमें इंफॉर्मेशन देता है इस साल की और कहता है या तो नेक्स्ट ईयर का बजट के ग्रोथ इतनी चाहिए, और कहता है या तो कहता है एडिशनल फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट बताओ कितनी होगी, या एडिशनल फाइनेंस ये है ग्रोथ बताओ कितनी होगी, या ग्रोथ दे के कहता है एडिशनल फाइनेंसिंग बताओ, या एडिशनल फाइनेंसिंग दे के कहता है।
या एडिशनल फाइनेंसिंग
दोनों में से आसान कौन सा है?
जब वो ग्रोथ दे के कहता है एडिशनल फाइनेंसिंग करवाओ, है दोनों ही आसान वैसे, लेकिन वो उस, इससे भी आसान है। और जब वो हमें कहता है एडिशनल फाइनेंसिंग दे के कि ग्रोथ कैलकुलेट करो, फिर इक्वेशन। और जब ग्रोथ कैलकुलेट करने को करता है तो इसमें हमने देखा मजीद दो पॉसिबिलिटीज हैं, या तो बैंक कहेगा एग्जिस्टिंग डेट इक्विटी रेशो या टारगेटेड डेट इक्विटी रेशो।
या टारगेट
तरीकाकार सेम है, फर्क सिर्फ यह है कि जब टारगेटेड डेट इक्विटी रेशो होगी ना, एक स्टेप हमारा एक्स्ट्रा होगा, वो क्या, एग्जिस्टिंग बैलेंस शीट में से क्वेश्चन निकाल के ऐड करना। नेक्स्ट ईयर का तो कैलकुलेट वो सिंपल ही है ना, increase in working capital, profit retained, ये एज इट इज इधर आ गया, target debt equity ratio multiply किया। जब वो टारगेट रेशियो देता है तो एडिशनल स्टेप कौन सा होता है, क्वेश्चन कैलकुलेट। ये समझ आया आपको कैसे कैलकुलेट करते हैं, कैसे एग्जिस्टिंग को टारगेट में कन्वर्ट करना है। इधर लिखे एग्जिस्टिंग, इधर लिखे टारगेट, और ये डेट इक्विटी है, इक्विटी उधर ले जाए, आपको पता चल जाए कितना डेट होना चाहिए, कितना डेट है। जब ये इक्विटी इधर चली जाएगी, मल्टीप्लाई होगी, तो फिर क्या होगा, इधर आ जाएगा कितना डेट होना चाहिए, इधर क्या आ जाएगा, तो देख लें कि बढ़ाना है कि कम करना। यहाँ पे 85.5 होना चाहिए था, है कितना 75, कितना बढ़ाना है 10.5, ऐड किया है मैंने, ये ऐड का साइन है।
सर ये सबके साथ ऐड होगा कि सिक्सटी फोर्टी?
ये 10.5 ये अलहदा से ऐड होगा, यानी ये सारी कैलकुलेशन आपकी अलग है, ये सारी कैलकुलेशन आपकी अलग है। जब ये सारी कैलकुलेशन सॉल्व कर लें फिर ये 10.5
सर ये लेस भी हो सकता है।
हाँ ये लेस भी हो सकता है, वही उन्होंने पूछा। अगर जैसे यहाँ पे 60-40 है ना, अगर हम फर्ज कीजिए इसको इधर रिप्लाई, जैसे अब मैं चेंज करूं अगर इजाजत दे तो, अगर फर्ज कीजिए वो ये कहता कि यह है 75 डिवाइडेड बाय, ये होना चाहिए था कम ज़्यादा होगा, हाँ इसको हम 75 इंटू फर्ज कीजिए 70 कर लेते हैं, ठीक है, ये अभी भी ज़्यादा आएगा, हाँ तो इसको ऐसा कर लेते हैं 75 इंटू 40 कर लेते हैं, ठीक है, 60 होना चाहिए था, 60 है कितना, इसका मतलब है 15 क्या करना है, माइनस करना है, तो यहां पे आता माइनस फिफ्टीन, ठीक है। ये सारी कैलकुलेशन अलग है, यानी ये 60 बाय 40 ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं, कर कर आके 10.5 आएगा, ठीक है। ये इक्वेशन मल्टीप्लाई करके ये कैलकुलेशन करके देखें,
Thirty six point nine six point nine six.
thirty six point nine six answer match कर, बट ठीक है भाई, कुछ कुछ समझ आया।
सर
Yes sir.
सर मेरा सवाल ये था कि अगर हम लोअर को काउंट करें।
भाई ये जो समझाया समझ आ गया। चले मेरा ख्याल है आज के लिए इतना काफ़ी है। इन्वेस्टमेंट अप्रेजल कल से इंशाल्लाह स्टार्ट करेंगे। आपने घर जाके एक दफ़ा आप दोबारा ये क्वेश्चन करना है खुद से, ठीक है? ये आपकी होम असाइनमेंट है, अब तो करने के काबिल होना चाहिए ना आपको। चलिए ठीक है, बल्कि ऐसा करें क्वेश्चन नंबर वन भी दोबारा करें, क्वेश्चन नंबर थ्री भी दोबारा करें Vol-2, बल्कि ऐसा करें तीन तो क्वेश्चन ऐसे ना करें, एक सीटिंग में प्रैक्टिस होंगे ना, कंसेप्ट मिक्स होते हैं, फिर ज्यादा क्लियर होते हैं कि ये क्वेश्चन ज्यादा क्वेश्चन एक सीटिंग में करेंगे ना, तीन जैसे ज्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी तीनों, तो एक क्वेश्चन का दूसरे क्वेश्चन में फर्क खुल के सामने आएगा। तो आज की होम की असाइनमेंट क्या है? तीन क्वेश्चन। देखिए डेढ़ घंटे से ज्यादा नहीं लगेगा, डेढ़ घंटे बल्कि शायद इससे कम ही लगे। आज आपकी तीन क्वेश्चन असाइनमेंट। आज का लेक्चर यहाँ खत्म करते हैं, अल्लाह हाफिज।